हेलो स्टूडेंट, यहाँ पे Good News है। Good News ये है कि मैं तुम लोग को जो वादा किया था कि मैं डिफरेंस बिटवीन का एक स्पेशल लेक्चर बनाऊंगा, वो मैं अभी बनाने वाला हूँ आज। उससे पहले ही मैं तुम लोग को बता देता हूँ कि क्या-क्या चैप्टर्स का इंपॉर्टेंस है बोर्ड की लेवल की बात करूँ तो। देखो, बोर्ड की लेवल पे मैंने यहाँ पे मेंशन किया है कि भाई विथ ऑप्शंस आपको कितने मार्क्स का आने वाला है और विदाउट और, और एक्चुअल में कितने मार्क्स का आने वाला है पेपर। मतलब विथ ऑप्शन आपको 116 मार्क का पेपर होगा, उसमें से आपको 80 मार्क का पेपर क्या करना है, अटेंड करना कंपलसरी है। देखते हैं वन बाय वन। देखो, सब चैप्टर्स की बात करो तो सब इक्वल इंपॉर्टेंस ही है। यहाँ पे आप कोई भी ऑप्शंस में नहीं डाल सकते हो कि भाई ये वाला ऑप्शन में रखूंगा तो चलेगा, नहीं, सब चैप्टर्स में से कुछ ना कुछ उन लोग ने पूछा है। तो अपन देखते हैं कि क्या क्या है SP के अंदर। 12th Standard की बात करूँ तो मैं देखो, पहला ही चैप्टर से introduction to the corporate finance और सेकंड चैप्टर है सोर्स ऑफ कॉर्पोरेट फाइनेंस। मैंने तुम लोग को डे वन पे ही बोला था कि SP is like a web series, एक भी पार्ट मिस आउट करोगे तो आपको समझेगा नहीं कि नेक्स्ट पार्ट में क्या आने वाला है। देखो, अभी भी जिन बच्चों मेरा डायरेक्ट ये वीडियो देख रहा है कि तो मत देखे डायरेक्ट, पहले मेरे SP के जो मैंने ट्वेल्व चैप्टर सब डिवाइड करके पार्ट्स में पढ़ा है वो पढ़िए। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने ऑलरेडी लिंक दे के रखा है। नॉट ओनली SP, ओसी भी हम लोग ने कंप्लीट कर दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक यहाँ पे दे दिया है। ओसी भी पूरा 12th Standard का आप क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, जो मैंने ही पढ़ा है। ठीक है, चलो देखते हैं। पहला चैप्टर था इंट्रोडक्शन टू कॉर्पोरेट फाइनेंस के कंपनी को क्या क्या पैसे की जरूरत थी। ये अपन ने देखा था कि भाई अपन जब भी चैप्टर्स पढ़ा था तभी उसके अंदर देखा था कि कंपनी को कौन से कौन से टाइप्स की पैसे की रिक्वायरमेंट होती है। जहां पे अपन ने पढ़ा था उसके अंदर कि फिक्स कैपिटल होता है और वर्किंग कैपिटल होता है। यहाँ पे मैं तुम लोग को चैप्टर्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, खाली मैं तुम लोग को बोल रहा हूँ कि कौन से चैप्टर्स में से क्या आएगा। आपको चैप्टर्स डिटेल में रिवाइज करना है पहले, जो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दिया वहां पे आपको डिटेल में एक एक लाइन मैंने समझाया है, वहां से आप रिवाइज कर सकते हो। ठीक है, तो ये चैप्टर्स मैंने तुम लोग को वो टाइम पे भी बोला था, फर्स्ट और सेकंड तो आपको लिंक में ही पढ़ना है। तो इन लोग ने भी चैप्टर वाइज भी मार्क्स भी वैसे लिंक में ही दिए है। फर्स्ट और चैप्टर्स को दोनों को मिला के 17 मार्क का आपको क्या आने वाला है, मार्क्स क्या एग्जाम में आने वाला है। और ऑप्शन के साथ बात करें तो 25 मार्क का आने वाला है। थर्ड चैप्टर अपना होगा इश्यू ऑफ शेयर्स, फोर्थ है इश्यू ऑफ डिबेंचर और फिफ्थ है डिपॉजिट। देखो, ये वाले चैप्टर्स में जब मैं तुम लोग को पढ़ाया था तभी मैंने तुम लोग को बोला भी था कि यहाँ पे मेरा एफर्ट्स 90% होगा होता था और आपका परसेंट 10% होता था। बट उसके बाद जो 6, 7 और 8 जो है लेटर्स, वहां पे मेरा एफर्ट्स कितना हो जाता था 10 टका, आपका एफर्ट्स कितना था 90%। सर ऐसा क्यों बोला था आपने? क्योंकि 3, 4 और 5 चैप्टर्स में जो मैंने थियरी समझा है वही प्रैक्टिकल में लेटेस्ट के फॉर्म में आपको 6, 7 और 8 चैप्टर्स के अंदर क्या करना था, इंप्लीमेंटेशन करना था। जिन बच्चों ने अभी भी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी भी मेरे सब पार्ट्स रिवाइज नहीं किए, रिक्वेस्ट है Friends, आप क्या करिए, पहले मेरे पार्ट्स क्या करिए, रिवाइज करिए। देखो, देखते हैं कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में कितने मार्क का क्या वेटेज दिया है। थर्ड चैप्टर है अपना इश्यू ऑफ शेयर, नेक्स्ट चैप्टर है इश्यू ऑफ डिबेंचर और नेक्स्ट है डिपॉजिट। तीनों को मिला के चैप्टर्स का वेटेज है 24 मार्क्स और विथ ऑप्शन, विथ ऑप्शन 35 मार्क्स का क्या है वेटेज है, मतलब ये भी इक्वल इंपॉर्टेंस ही है। बाद में चैप्टर्स आता है करस्पॉन्डेंस, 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 मतलब letters, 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 letters with member, letters with debenture holder और लेटर्स विद डिपॉजिटर। मतलब जो थियरी में तुम लोग ने यहाँ पे जो पढ़ा था वही आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन करना है। देखते हैं लेटर्स कितने मार्क के आने वाले हैं, 13 मार्क्स जो तुम लोग को मैंने डे वन पे भी बोला था 13 टू 15 मार्क का क्या आएगा आपको लेटर्स आ सकते हैं। 8 और 7 मार्क का लेटर्स मिनिमम बेयर मिनिमम पूछते हैं इन लोग। विथ ऑप्शन इन लोग ने 18 मार्क का इन लोग ने क्या किया है, इंसर्ट किया है आपके पोर्शंस के अंदर। तो विदाउट मतलब नॉर्मली 30 मार्क का आपको क्या करना है, 13 मार्क का अटेंड करना है और विथ ऑप्शंस आपको कितना करना है अगर 18 मार्क का आप कर रहे हो तो, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं अपन। नेक्स्ट है 9 चैप्टर्स डिपॉजिटरी सिस्टम, उसको अकेला ही इंडिविजुअली इन लोगों ने 7 मार्क का पूछा है और विथ ऑप्शन 11 मार्क्स है। इलेवन चैप्टर, टेन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट था, डिविडेंड और इंटरेस्ट। मैं तुम लोग को वो टाइम पे भी बहुत सारे Important Questions भी वो चैप्टर्स में मैंने तो वो बोला भी था कि 8 से 10 मार्क का वाला वेटेज वाला चैप्टर्स है और यहाँ पे भी इन लोग ने 9 मार्क्स का क्या किया है, इंसर्ट करने वाले हैं और विथ ऑप्शन 13 मार्क्स का क्या है, Important chapters है। तो ये चैप्टर्स को मिस आउट नहीं करना है, इंडिविजुअल में ही 10 मार्क का वेटेज वाला चैप्टर है, मतलब डिविडेंड और इंटरेस्ट तो आपको रट्टा मार लेना है, क्योंकि चैप्टर भी छोटा सा है और आपका स्कोर भी क्या है ज्यादा है, क्योंकि गिन के काउंट करूं तो 10 पेज का भी चैप्टर्स नहीं था, तो आपको 10 पेज पढ़ के 10-13 मार्क्स क्या करना है, सिक्योर कर लेना है आपको, ठीक है। और 11 और 12 जो पूरा स्टॉक मार्केट के रिलेटेड था, फाइनेंशियल मार्केट के अंदर अपन ने ऑलरेडी पढ़ लिया था कि, अ, क्या होता है मनी मार्केट और क्या हुआ कैपिटल मार्केट, जो अपन जिसने अभी भी डिस्क्रिप्शन देखा नहीं है डिटेल में मेरे ये वाले चैप्टर्स, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी कि क्या होता है मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट। मैं यहाँ पे चैप्टर्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, कंसेप्ट नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं यहाँ पे खाली आपको नॉलेज दे रहा हूँ कि कितने मार्क का कहाँ पे क्या इंपॉर्टेंस क्वेश्चन और क्या चैप्टर्स है, वो मैं इधर आपको बताने आया हूँ, ठीक है। तो फाइनेंशियल मार्केट के अंदर और स्टॉक एक्सचेंज के लिए इन लोग ने वेटेज दिया है, 10 मार्क का वेटेज दिया है और विथ ऑप्शन कितना मार्क का दिया है, 14 मार्क का क्या दिया है, ऑप्शंस दिया है। तो टोटल आपका 80 मार्क का क्या आने वाला है पेपर अटेंड करना है आपको आउट ऑफ 116। तो आपको समझ में आ गया रहेगा कि कौन सा Important chapters है। मेरे हिसाब से सब चैप्टर्स क्या है इंपॉर्टेंस है, आपको एक भी चैप्टर स्किप नहीं करना है। और तुम लोग को मैंने डे वन पे भी बोला था कि अभी भी जिन बच्चों ने मेरा एक भी पार्ट्स नहीं दिया है, this are the like a web series कि आपका सपोज कि चूज कर रहे हो कि नहीं भाई डायरेक्ट मुझे फोर्थ पार्ट पढ़ना है फोर्थ चैप्टर्स का, तो ऐसा चलेगा नहीं। आपको डे वन से मेरे क्या करना है, सब पार्ट को वन बाय वन क्या करना है, रिवाइज करके आना है। देखो बच्चे लोग, अभी टाइम काउंट डाउन शुरू हो गया है। ऑलरेडी दिसंबर में अपन, January is not for your study, this is only for your revision. तो आपको अभी भी दिसंबर है, चार पाँच तारीख हुई है, तो आज से भी आपको टारगेट करते हैं। तो अगर मेरा ओसी और SP का रोज दो दो भी वीडियो देखोगे तो भी थर्टी से पहले आपका पूरा रिवीजन, पूरा रिवीजन क्या हो सकता है, कवर अप हो सकता है। तो अभी आप पे है, हम लोग ने हम लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी ओवर कर दी है। अभी इज now your responsibility कि आपको क्या करना है, सब पार्ट्स देखने हैं। अभी क्लासेस ज्वाइन करके कोई मतलब ही नहीं है। आप अब सोच रहे हो कि चलो मैं किधर क्लास ज्वाइन कर लूँ और रिवाइज कर लेता हूँ सब चैप्टर्स, तो मतलब नहीं है। हम लोग के चैनल पे पूरा डिटेल में पढ़ा है, जो आप क्लासेस में पढ़ने जाओगे उससे अच्छा घर बैठे अपने टाइम कन्वीनियंस के हिसाब से कि रात को बारह बजे मन हुआ तो रात को बारह बजे भी आप क्या कर सकते हो, हम लोग के चैप्टर्स को रिवाइज कर सकते हो। तो अभी आप पे है, अभी आपको क्या करना है, ठीक है। तो इसके बाद अभी कंटिन्यू करेंगे अपन डिफरेंस बिटवीन के लिए, जो पूरा चैप्टर्स पूरा लेक्चर्स ये वाला मेरा किस पे फोकस होगा, पूरा डिफरेंस बिटवीन के लिए, क्योंकि मैंने तुम लोगों को प्रॉमिस किया था, जो प्रॉमिस मैं पूरा कर रहा हूँ यहाँ पे, कि मैंने तुम लोगों को डे वन पे बोला था कि SP के लिए जो भी डिफरेंस बिटवीन होगे एक कंबाइन लेके लेक्चर लेके आओगा, उसके अंदर खाली डिफरेंस बिटवीन लाऊँगा। तो सर आपने डिफरेंस बिटवीन को इतना फोकस क्यों दिया, क्योंकि गिन के काउंट करने बैठू तो पंद्रह डिफरेंस बिटवीन भी नहीं है आपके पोर्शन के अंदर, और आपको पंद्रह मार्क का डिफरेंस बिटवीन आने वाला है। तो इसके लिए मैं एक छोटा छोटा सा लेक्चर लेके आया हूँ जो है पूरा डिफरेंस बिटवीन के लिए। चलो स्टार्ट करते हैं डिफरेंस बिटवीन। चलो शुरू करते हैं आज अपना डिफरेंस बिटवीन का सब डिफरेंस बिटवीन शुरू कर रहा हूँ। यहाँ पे पहला ही डिफरेंस बिटवीन है अपना फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। फिक्स कैपिटल क्या होता है, वर्किंग कैपिटल क्या होता है, देखते हैं वन बाय वन। देखो मैं तुम लोग को वादा किया था कि मैं पूरा डिफरेंस बिटवीन के लिए एक लेक्चर्स लेके आऊंगा जो आज अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर का ही डिफरेंस बिटवीन है, मैंने जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रहा था तभी भी समझा दिया था, यहाँ पे स्पेशल आपको समझाने वाला हूँ क्या होता है difference between, basic difference between fix capital and working capital. देखो फिक्स कैपिटल वो कैपिटल होता है जो कंपनी के अंदर परमानेंट रहता है, मतलब सब परमानेंट रहता है, मतलब जो आज लेंगे ना तो उसको एटलीस्ट आठ दस साल तो क्या करेगी, यूज तो करेंगे। सर एग्जांपल दे तो समझ में आ जाएगा, like plant and machinery, furniture, वो क्या है आपका फिक्स कैपिटल है। अगर आप सपोज की कैपिटल के फॉर्म में पैसा ला रहे हो और आप मशीनरी के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो, या तो प्लांट एंड मशीनरी हो गई या तो फर्नीचर के आप इन्वेस्ट कर रहे हो, nothing but is your fix capital. तो sir what you mean by working capital? Working capital का नाम में क्या लिखा है, वर्किंग, मतलब जो कैपिटल आप ला रहे हो बिजनेस के लिए, डे टू डे बिजनेस के लिए, डे टू डे ट्रांजेक्शन के लिए जो पैसा ला रहे हो, कैपिटल ला रहे हो, उसको कौन सा कैपिटल बोलेंगे, वर्किंग कैपिटल क्या बोलेंगे, वर्किंग कैपिटल बोलेंगे। चलो देखते हैं Meaning.
Fix capital refers to the any kind of the physical asset that is a fix asset. Working capital refers to the sum of the current asset. Second है nature, it is stay in the business almost permanently, मतलब आठ दस साल तक तो वो मशीनरी बिजनेस के अंदर होगा। Working capital is circulating capital, it is keep on changing. Depend करता है कि कभी ऑर्डर ज्यादा आ गया तो वर्किंग कैपिटल ज्यादा चाहिए, क्योंकि वो रॉ मटेरियल ज्यादा चाहिए तभी तो वो फ्लक्चुएट होता है, डिपेंड ऑन द बिजनेस कैसे रन होता है। और ध्यान में रखना वर्किंग कैपिटल का एक कभी कभी इन लोग शाणे होते हैं सर लोग, तो उन लोग डायरेक्ट पूछ लेंगे कि भाई working capital is no also known as dash, तो आपको ध्यान में रखना है सर्कुलेटिंग कैपिटल। बच्चे लोग प्लीज नोट करके जाना जो मैं बोलते जा रहा हूँ वन मार्क के लिए, भाई एक छोटा सा खाली एक छोटी सी चीज एक मार्क दिला सकती है आपको, तो आपको ये सब चीजें क्या करना है नोट करके रखना है। Purpose, it is invested in a fixed asset such as a land, building, equipment, etc. Working capital is invested in a short-term asset such as a cash, account receivable, inventory, etc. Source कहां से मिल सकता है? Fixed capital fund can be come from the selling of shares, debenture, bond, long term loans etcetera. आप कंपनी के शेयर बेचोगे तो कंपनी को क्या मिलेगा? पैसा मिल सकता है। डिबेंचर से बेचने से भी आपको फिक्स कैपिटल मिल सकता है। तो these are the various way कि आप लोन भी उठा सकते हो फिक्स कैपिटल के लिए। But working capital can be funded with the short term loan, deposit और ट्रेड क्रेडिट एटेक्स्ट्रा। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है आपको, फिफ्थ पॉइंट है objective of investor. Investor invest money in the fix capital hoping to make a future profit. अगर सपोज कि मैं इन्वेस्टर हूं, अगर मैं सोच रहा हूं कि फॉर एग्जांपल रिलायंस के अंदर मुझे शेयर के अंदर इन्वेस्ट करना है, तो मेरा पर्पस क्या होगा कि भाई मुझे लॉन्ग टर्म में फ्यूचर में प्रॉफिट मिलेगा तो मैं कहां पे इन्वेस्ट करूंगा? फिक्स कैपिटल के अंदर क्या करूंगा? इन्वेस्ट करूंगा रिलायंस के फिक्स कैपिटल के अंदर। बट मैं बोल रहा हूं कि नहीं भाई मुझे कल पैसा डाला, नेक्स्ट डे मुझे रिटर्न आना शुरू हो जाए, तो मैं कहां पे इन्वेस्ट करूंगा? Working capital. Investor invest money in the working capital for getting a immediate return. Next है risk. Investment in fix capital implies a more risk, क्योंकि फ्यूचर का किसको भी मालूम नहीं है, क्योंकि ए कैपिटल लॉन्ग टर्म के लिए होता है, कंपनी दो साल अच्छी चलती है, बाद में तीसरे साल डूब गई तो there is a high risk, no doubt high risk तो प्रॉफिट भी क्या है, हाई है, but investment in the working capital is less risk. तो ये अपना पहला डिफरेंस बिटवीन हो जाएगा, क्या होगा? Fix capital and working capital. कुछ भी डाउट हो तो बिंदास कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं आपका डाउट जो भी रहेगा नेक्स्ट लेक्चर्स या तो कुछ भी एक वीडियोस लाऊंगा उसके अंदर सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। चलो सेकंड है शेयर्स एंड डिबेंचर, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। पहला ये है shares and debenture. Sir what you mean by shares, what you mean by debenture? देखो shares nothing but own capital, मतलब कंपनी का खुद का कैपिटल को कौन सा कैपिटल बोलोगे? शेयर कैपिटल बोलते हैं। But debenture is borrowed capital, is like a loan, मतलब कंपनी लोन उठाएगी इन फॉर्म ऑफ द क्या देगी उसके बदले में डिबेंचर को, डिबेंचर होल्डर को डिबेंचर देगी। मतलब शेयर जो बाय करता है उसको बोलेंगे शेयर होल्डर, डिबेंचर जो बाय करता है उसको बोलते हैं डिबेंचर होल्डर। मतलब एक टर्म में बोलने जाओ तो दोनों क्या है, इन्वेस्टर ही है, ठीक है। देखते हैं क्या Meaning है।
Share, a share is a part of the share capital of the company, it is known as a ownership security. Total share capital में छोटे से पार्ट को क्या बोलूंगा, शेयर्स बोलूंगा। What you mean by debenture? A debenture is a certificate of loan taken by a company, they are also known as a creditorship of the security. मतलब दोनों आपको 12th में हो तो आपको इतना तो आइडिया होगा कि भाई दोनों कैपिटल और लोन डिबेंचर आपको दोनों लायबिलिटी साइड ही दिखती है, बट हाँ आप देखते हो तो आप लायबिलिटी को और आगे एक टर्म यूज करते हो इक्विटी, मतलब इक्विटी एंड लायबिलिटी यूज करते हो और सामने लिखते हो असेट। तो इक्विटी वाला पोर्शन अपन टॉप में लिखते हैं equity capital, preference capital, but loan वाला जो अमाउंट है अपन नीचे लिखते हैं करंट करंट लोन, डिबेंचर। तो दीज आर द लोन और दीज आर नॉट लोन. मैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे बात कर रहा हूँ, अभी, अभी भी बोल रहा हूँ, ठीक है। सेकंड है स्टेटस, वो holder of share is owner of the company, therefore share capital is a own capital, जो मैंने तुम लोगों को स्टार्टिंग में बोला। A holder of debenture is a creditor of the company, debenture capital is loan capital और borrowed capital. थर्ड है nature, it is a permanent capital, it is known not repaid during the life time of the company. मतलब अगर आप शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो, फॉर एग्जांपल रिलायंस के शेयर के अंदर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, तो वो कैपिटल परमानेंटली क्या होगा, फ्रीज हो जाएगा आपका। मतलब वो आपको तभी रिटर्न में मिलेगा जब भी कंपनी बंद होगी तभी। पर डिबेंचर ऐसा नहीं होता है, डिबेंचर टेम्पररी पर्पस के लिए होता है पाँच छः साल। और अपन ने जब भी फोर्थ चैप्टर डिबेंचर वाला पढ़ रहे थे उसके अंदर पढ़ा भी था कि मैक्सिमम लिमिट कितनी होती है डिबेंचर की, टेन ईयर ही होती है, और कोई कोई कंपनी को ट्वेंटी ईयर से थर्टी ईयर भी दिया है। Yes, it is a temporary capital, generally it is a repaid after a specific period of time. Voting right, of course share holder are the owner of the company, तो इसको क्या होगा, वोटिंग राइट एंजॉय करेगा, जनरल मीटिंग में प्रेजेंस होगा। Share holder being a owner enjoy the normal voting right in a general meeting, they participate in the management of the company. Debenture by owner नहीं होते, वो क्रेडिटर होते, तो उसको कोई पार्टिसिपेशन मिलेगा नहीं मीटिंग के अंदर। Debenture holder being a creditors do not have any voting right, they can not participate in the management of the company. Next है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। इन लोगों को क्या मिलता है, डिविडेंड मिलता है, बट इन लोगों को क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा। देखो एक तो पूरा चैप्टर्स भी है जो अपन ने टेंथ वाला चैप्टर्स है डिविडेंड और इंटरेस्ट पे। Yes, return on a share is called as a dividend. Equity share holder receive the dividend at a fluctuating rate. ये तो तुम लोग को मालूम है कि इक्विटी शेयर होल्डर को जो भी मिलता है वो फ्लक्चुएट रेट पे मिलता है, बट प्रेफरेंस प्रेफरेंस शेयर होल्डर को क्या मिलता है, फिक्स मिलता है। सामने देखते हैं इसको क्या मिलता है रिटर्न में, दोनों को रिटर्न में पैसा ही मिलता है, बट टर्म अलग अलग हो जाता है। SP है तो आपको थोड़ा लॉ टर्म पढ़ने पड़ेंगे, अलग अलग टर्म बोलते हैं। इसको भी रिटर्न में जो मिलता है उसको डिविडेंड बोलेंगे, बट इसको क्या बोलेंगे, इंटरेस्ट बोलेंगे। मिलता है रिटर्न में पैसा ही है दोनों को। Return on debenture is called as a interest, it is a fix at a time of issue. Interest is paid even when the company has no profit. मतलब कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, आपको अगर लोन लिया है, because debenture is like a short term loan, sorry long term loan, तो आपने अगर पैसा उठाया है तो कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है एवरी मंथ। नेक्स्ट है security. Share capital is a unsecure capital, no security is offer to the share holder. मतलब आप अगर आप शेयर के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो तो कंपनी आपको कोई सिक्योरिटी देगी नहीं, बट अगर आप डिबेंचर के अंदर क्या कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, तो because these are the loan, तो आपको सिक्योरिटी मिलेगी किस पे, charge on the company's property, मतलब कंपनी अपनी कोई असेट्स आपके फेवर में करेगा। नेक्स्ट है seven point, time of issue. Share generally कभी इश्यू करते हैं, जब भी कंपनी फॉर्म होती है, बनती है, तभी इश्यू कर देते हैं। Share are issue in the initial stage of the company formation. Debenture are issue at a later stage when the company has property to offer as a security. Next है stability. Share are stable for a long term finance, debenture are suitable for the medium term finance. Nine point है टाइप्स ऑफ शेयर बोला है, दो टाइप के शेयर्स हैं, equity share and preference share. और डिबेंचर्स है इधर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ टाइप के डिबेंचर्स है, वन बाय वन देखते हैं। Registered debentures, bearer debenture, secure debenture, unsecure debenture, redeemable debenture, irredeemable debenture, convertible debenture and non convertible debenture. Sir ये सबका मतलब समझाओ वन बाय वन, मैं यहाँ पे नहीं समझाऊंगा, उसके लिए आपको मेरा फोर्थ चैप्टर देखना पड़ेगा। तो वहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दिया, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, ये डिबेंचर्स के क्या सकते हो, टाइप्स दे सकते हो। और वहाँ पे मैंने तुम लोगों को बोल भी दिया था कि एग्जाम के लिए टीचर्स लोग के लिए ये मोस्ट फेवरेबल क्वेश्चन है, या तो टाइप्स ऑफ डिबेंचर आएगा या तो टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स आएंगे। तो आपको दोनों रट्टा मार के जाना है, उसमें से चार चार तो पॉइंट सेम ही है, खाली चार चार अलग है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है पोजी ten point position on the liquidation. On the liquidation, liquidation का मतलब होता है कंपनी बंद हुई तो क्या पोजीशन होगी। यहाँ पे लिखा है on the liquidation of the company share holder rank last in the list of claimant. मतलब जब भी कंपनी डूबेगी, कंपनी सब असेट बेचेगी, उसके बाद जो रिटर्न देने का पैसा बात आएगी ना, तो उसमें शेयर होल्डर को सबसे लास्ट में रखेंगे। पहले किसको रखेंगे, बाहर वाले को, मतलब डिबेंचर होल्डर को। क्या लिखा है, debenture holder being creditors rank prior to the share holder for a repayment of the liquidation of the company. मतलब पहले किसको मिलेगा, बाहर वाले को, बाहर वाला डिबेंचर होल्डर को, उसके बाद ही घर वाले को मिलेगा, मतलब share holder, because share holder are the owner of the company but debenture holder are the creditor of the company. तो ये था अपना बेसिक डिफरेंस बिटवीन किसका था, शेयर्स एंड डिबेंचर। अभी अपन पढ़ते हैं इंपॉर्टेंट जो है डिफरेंस बिटवीन किसका है, equity shares and preference shares. देखते हैं वन बाय वन। पहला ही है Meaning.
Shares that are not preference share are called as equity share. बहुत सिंपल सा डेफिनेशन दिया कि भाई जो शेयर प्रेफरेंस शेयर नहीं है उसको बोलेंगे equity share. These share do not have a preferential right for the repayment of dividend and repayment of capital. मतलब जब भी डिविडेंड की बात आएगी, बात आएगी और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल की बात आएगी तब भी इनको सबसे लास्ट में मिलेगा, पहले किसको मिलेगा? प्रेफरेंस शेयर, क्योंकि नाम में क्या लिखा है? Preference share. Preference share are the share that carry a preferential right, मतलब डिविडेंड में भी पहला राइट होगा और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल में भी क्या होगा, पहला राइट्स होगा। सेकंड पॉइंट बोलता है रेट ऑफ डिविडेंड। इस लोग को कैसे मिलता है? फ्लक्चुएट मिलता है, बट इनको क्या मिलता है? फिक्स रेट मिलता है। यहाँ पे क्या लिखा है? Equity share are given the dividend at a fluctuating rate, but preference shareholder get the dividend at a fixed rate. Third point बोलते हैं voting right. Equity shareholder enjoy the normal voting right, they participate in the management of their company. But preference share को ऐसा कोई राइट्स नहीं होता है। प्रेफरेंस शेयर को राइट सभी होता है जब भी उसके राइट्स इफेक्ट हो गए। मतलब for example preference share holder को प्रॉफिट हुआ, कंपनी को प्रॉफिट हुआ, बट प्रेफरेंस शेयर को डिविडेंड क्यों नहीं दिया, तो कहां ना कहां उसके राइट्स को अफेक्ट हुआ है, तभी वो मैनेजमेंट के अंदर पार्टिसिपेट करेगा, तभी उसको वोटिंग राइट मिलेगा, अदरवाइज मिलेगा नहीं। क्या लिखा है? Preference share holder do not enjoy normal voting right. देखो आगे क्या लिखा है, they can vote only on the matter affecting their right. उन लोगों को नॉर्मल वोटिंग राइट नहीं होता इक्विटी शेयर होल्डर की तरह, बट कहां ना कहां उसको मिलता है राइट्स, जब भी कभी मिलेगा, जब भी उसके राइट्स क्या हो गए, अफेक्ट हो गए, तभी मिलेगा। नेक्स्ट है return of capital. Equity share capital can not be a return during the life time of the company. मतलब ये एक बार इक्विटी के फॉर्म में आपने पैसा डाला तो आपको जब तक कंपनी बंद नहीं होगी तब तक क्या रहेगा, परमानेंट होगा। बट प्रेफरेंस शेयर होल्डर को आपको over a period of time क्या करना है, रिटर्न करना है। उसके लिए अपन ने थर्ड चैप्टर में पढ़ा था कि प्रेफरेंस शेयर मेयर मिनिमम मैक्सिमम 20 साल के लिए होता है और कोई कोई कंपनी के लिए 30 साल दिया है, बट उसके ऊपर तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कंपनी रख नहीं सकती। तो यहाँ पे क्या लिखा है, preference capital is a safe capital with the stable return. Next है six point, nature of investor. अगर इन्वेस्टर रिस्क लेना के लिए रेडी है तो कहां पे इन्वेस्ट करेगा, इक्विटी में। Investor who are ready to take risk in risk invest in the equity share. But जिसको सोच रहा है कि नहीं भाई मुझे हर महीने मेरा स्टेबल पैसा रहना चाहिए और हर महीने थोड़ा थोड़ा डिविडेंड भी मिलेगा तो भी चलेगा, तो वो कहाँ पे डालेगा, प्रेफरेंस शेयर के अंदर। तो investor who are cautious about the safety of their investment invest in the preference share. Next point बोलता है seven point face value. Generally equity share की फेस वैल्यू नॉमिनल अमाउंट होता है, एक से दस रुपए की रेंज में होता है, बट प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू सौ रुपए तक की हो सकती है, एक कंपलसरी नहीं है, दस इन लोग ने खाली बोला है, ठीक है।
The face value of equity share is generally rupees 1 और 10, it is a relatively low. The face value of preference share is relatively high, 100 और सो ऑन। सर ऐसा क्यों, इसका कम इसका ज़्यादा? क्योंकि भाई इसका क्यों कम रखा है, क्योंकि इनको फ्लक्चुएट रेट ऑफ डिविडेंड मिलता है और सबसे पहले राइट मिलता नहीं है किसमें, मतलब रेसिड्यूअल राइट मिलता है। सबको देने के बाद, बांटने के बाद जो बचा कुचा रेसिड्यूअल बचा है वो इक्विटी शेयर को देते हैं, इसलिए उसकी फेस वैल्यू कम है। बट यहाँ पे इसको सब में प्रेफरेंस है, डिविडेंड में भी प्रेफरेंस है और रीपेमेंट में भी क्या है, प्रेफरेंस है, तो कहाँ ना कहाँ उसकी वैल्यू क्या रखा है, हाई रखा है। This are the logic. 8 point, right and bonus share, ये भी खाली इक्विटी शेयर होल्डर को मिलता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिलता नहीं है। Equity share holder is entitled to get bonus and right issue. Star mark कर रहा हूं क्योंकि ये वाला कंसेप्ट आपको मैंने थर्ड चैप्टर में पढ़ाया था, क्या होता है राइट इश्यू, क्या होता है बोनस इश्यू। आपको कंपलसरी एक क्वेश्चन कंपलसरी आपको आएगा, ठीक है। और ये किसको राइट से, खाली इक्विटी शेयर को, ऑब्जेक्टिव्स के लिए ध्यान में रखना है। बट प्रेफरेंस शेयर को are not eligible for the bonus and right issue. 9, capital appreciation, market value of equity share increase with the proportionately of the company, it lead to increasing in the value of share. अगर मार्केट के अंदर वो कंपनी के शेयर चल रहा है अच्छा, तो आपकी इक्विटी शेयर की भाव क्या होगी, बढ़ेगी। बट प्रेफरेंस शेयर की इतना फ्लक्चुएट नहीं करती, जो नर, जो नॉर्मली उसका जो भी फेयर प्राइस होता है, मार्केट प्राइस होता है, स्टेबल होता है। Market value of preference share does not fluctuate, so there is a no possibility of capital appreciation. Risk, मैंने तुम लोगों को पहले बोला, रिटर्न ज्यादा है तो रिस्क भी क्या होगा, ज्यादा होगा। Equity share are subject to higher risk, that is because of the fluctuating rate of dividend and no guarantee of refund of capital. Of course fluctuating rate of dividend मिलेगा और मिलेगा भी नहीं, ये क्वेश्चन मार्क है। और जब भी कंपनी डूबेगी तभी सबसे लास्ट में मिलेगा इसको पैसा, वो भी बचेगा तो, तो कहाना का रिस्क भी क्या है, ज्यादा है। बट यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, आपको अपना पैसा मिलेगा, अगर बचा रहेगा वो भी इक्विटी से पहले मिलेगा। Preference share are subject to the less risk it because of the fix rate of dividend and preference right as regard to the dividend and repayment of the capital. और लास्ट है टाइप्स, दो टाइप के इक्विटी शेयर्स है, equity share with the normal voting right और equity share with the differential voting right. But यहाँ पे आपको 8 टाइप के प्रेफरेंस शेयर है। अभी 8 टाइप में आपको यहाँ पे नहीं समझा होगा, उसके लिए आपको मेरा प्रीवियस जो भी लेक्चर्स मैंने थर्ड पार्ट पढ़ा है वहाँ पे उनको क्या करना है, रिवाइज करना है आप लोग को, ठीक है। चलो यहाँ पे 8 टाइप का प्रेफरेंस शेयर है, cumulative preference share, non cumulative preference share, convertible preference share, non convertible preference share, redeemable preference share, irredeemable preference share, participating preference share और नॉन पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। इसके लिए आपको मेरा वीडियोस देखने पड़ेंगे कि क्या-क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं और एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने तुम लोगों को पहले ही बोला, या तो टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस शेयर आएगा या तो टाइप्स ऑफ डिबेंचर्स आएंगे, तो दोनों में से एक कंपलसरी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन पढ़ेंगे अपना जो है own capital and borrowed capital. Nothing but इन लोग क्या बोल रहे हैं मालूम है, इन लोग इनडायरेक्टली शेयर और डिबेंचर का ही क्या पूछ रहे हैं, डिफरेंस बिटवीन पूछ रहे हैं, क्योंकि share is a own capital and debenture is a borrowed capital. ठीक है, चलो Meaning देखते हैं। It is that capital which is contributed by the share holder. तो शेयर होल्डर कौन सा कंट्रीब्यूशन करता है, शेयर कैपिटल का कंट्रीब्यूशन करता है। It is that capital which is borrowed from the creditor, it is also known as a debt capital. Second बोलता है सोर्स कहां से मिलेगा, this capital is collected by issue of equity shares and preference shares. So बाट बांट के आपको क्या मिल सकता है, प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर को इश्यू करके कंपनी को क्या मिल सकता है, ए वाला कैपिटल मिल सकता है। कौन सा capital, own capital. It collected by way of issue of debenture, fix fix deposit, loan from the bank, financial institution etcetera. ठीक है, चलो नेक्स्ट है, चलो थर्ड थर्ड पॉइंट है अपना ओन कैपिटल का। The share holder get a dividend as a income on their investment. Rate of dividend is fluctuation in case of the equity share और fix in case of the preference share. But debenture holder को क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो डेब्ट capital holder get interest, interest, interest. यहाँ पे फोकस करना है आपको इंटरेस्ट पे, दोनों को रिटर्न में पैसा ही मिलता है, बट यहाँ पे डिविडेंड बोलेंगे, यहाँ पे बोलेंगे interest, because these are the own capital, these are the borrowed capital. As a income on their investment, interest is a fixed, fixed, fixed. अपन ने अभी डिबेंचर्स में भी पढ़ा था कि इवन दो कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, लॉस हो, डूब जाए, उससे कोई लेना देना नहीं है डिबेंचर होल्डर को, उसको अपना हर महीने क्या मिलना चाहिए, फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलना चाहिए। नेक्स्ट है status, because share holder are the owner of the company, तो इसका स्टेटस क्या है, owner, but debenture holder are the creditor of the company. देखो ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको एग्जाम में एक एक मार्क दिला सकता है, तो प्लीज फोकस रखना, ध्यान से सुनना मेरे वीडियोस। ठीक है, फिफ्थ बोलते हैं voting right. Share holder are the owner of the company, तो उसके नॉर्मल वोटिंग राइट्स मिलेंगे, नॉर्मल वोटिंग राइट्स मिलेंगे at a general meeting, but these are the not owner, इसको कुछ नहीं मिलेगा because these are the creditor of the company, तो do not enjoy the voting right at a general meeting. Next point क्या बोलता है, नेक्स्ट पॉइंट है अपना six point, repayment of capital. The share holder do not enjoy a priority over the creditor, मतलब डिबेंचर होल्डर से उससे पहले पैसा नहीं मिलेगा। अगर सपोज की कंपनी डूब गई, असेट्स बेच दिया, तो सबसे पहले किसको मिलेगा, बाहर वाले को। बाहर वाला मतलब डिबेंचर हो गया, बैंक हो गई, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, उन लोगों को पहले मिलेगा। इन शॉर्ट क्रेडिटर को पहले पैसा मिलेगा और ओनर को, ओनर को क्या मिलेगा, बाद में मिलेगा। तो the share holder do not enjoy a priority over a creditor, they are eligible for repayment of capital only after making of the payment to the creditor at a time of the winding up of the company. Winding up का मतलब होता है कंपनी बंद होगी तभी। But creditor get a priority over the shareholder in case of the return of principal amount at a time of the winding up of the company. और लास्ट पॉइंट है चार्ज ऑन असेट। देखो मैंने तुम लोगों को पहले बोला कि शेयर होल्डर को कोई असेट्स मिलती नहीं है एज अ सिक्योरिटी, जो शेयर में भी पढ़ा था अपन ने, मतलब शेयर होल्डर तो आर the owner, तो ओनर खुद को ही प्रॉपर्टी गिरवी देंगे नहीं, तो इधर कुछ नहीं मिलेगा कंपनी का asset. The share holder do not do not do not have any charge on the assets of the company. But यहाँ पे क्या मिलेगा? अगर तेरे डिबेंचर सिक्योर्ड है तो आपको क्या मिलेगा? Secure debenture holder have a charge on the assets of the company. तो ये क्या हो जाएगा डिफरेंस बिटवीन आपका क्या हो जाएगा? ओन कैपिटल और बोरोड कैपिटल का क्या हो जाएगा? डिफरेंस बिटवीन हो जाएगा। चलो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन है अपना initial public offer and further public offer. देखते हैं क्या है इसके अंदर। चलो Meaning देखते हैं। Initial public offer refers to an offer of security by unlisted public company. यहाँ पे फोकस करना अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी पे, क्योंकि प्राइवेट कंपनी अपना आईपीओ ला सकता नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि मुझे आईपीओ लॉन्च करना है, इनिशियल पब्लिक ऑफर बोलते हैं उसको, तो आपको पहले अपनी कंपनी अगर प्राइवेट होगी तो किसमें कन्वर्ट करनी पड़ेगी? पब्लिक के अंदर। उसके बाद ही आप क्या ला सकते हो? आईपीओ ला सकते हो। तो यहाँ पे फोकस करने की चीज क्या थी? Unlisted public company to the public offer for the first time. Further public offer मतलब एक बार ऑफर करने के बाद अगर वापस से पैसे की जरूरत तो पड़ती ही है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो उसको कौन सा पैसा मांगेंगे तो वो पैसे को क्या बोलेंगे? फर्दर पब्लिक ऑफर बोलेंगे। FPO means offer of security by a listed public company. मतलब अगर सपोज कि एक बार आईपीओ ला रहे हो तो आपकी कंपनी क्या हो जाएगी? लिस्टिंग हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी वर्ड क्यों यूज कर दिया? Listed company to the public to raise a subsequent capital, उसको क्या बोलेंगे? एफपीओ बोलेंगे। नथिंग बट फॉलो ऑन पब्लिक भी बोलते हैं, ऑफर बोलते हैं इसको, या तो फर्दर पब्लिक ऑफर भी बोलते हैं। सेकेंड है type of issuer company, it is a issue by the unlisted public company. वापस से एक मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव पे फोकस करना है आपको, कौन सी कंपनी देती है? अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी देती है। It is a issue by the listed public company. Third point है when issue, it is usually issue by a existing company which wants to raise the capital from the public for the first time. मतलब जो कंपनी चाहती है कि मुझे फर्स्ट पब्लिक से पैसा उठाना है तो वो क्या करेगी? आईपीओ लाएगी। It is usually issue by the listed public company when it wants to raise a further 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 capital from the public. Fourth point है order of issue. Of course IPO proceed to FPO, मतलब पहले आईपीओ आएगा, उसके ऑर्डर के बाद उसके बाद ही क्या आएगा? एफपीओ आएगा। तो इधर क्या लिखा है? IPO proceed FPO. IPO is the first time sale of share to the public. FPO is always done after the IPO. FPO is the second और subsequent sale of the share to the public. Next है listing. Company has to get itself listed for the first time before issuing the IPO. अगर आपको आईपीओ लॉन्च करना है अपने कंपनी का तो आपको लिस्टिंग कराना पड़ेगा। सर लिस्टिंग कहाँ पे होती है? स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टिंग करवाना पड़ेगा, मतलब सेबी के पास आपको क्या करना पड़ेगा? रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा।
Company making an FPO is already listed, यहाँ पे तो कोई क्वेश्चन होता ही नहीं है, आप लिस्टेड हो गए तो ही फर्दर पब्लिक ऑफर बोलेंगे, ठीक है। और लास्ट है point, it is risk, it is a very risky for the investor as he can not be predict the company's performance. It is a less risky for the investor as he has an idea of the company's past performance and can judge its future performance. मतलब यहाँ पे कंपनी के अंदर पैसा डालना है तो अपने को सब रिसर्च करना पड़ेगा कि फॉर एग्जांपल कि भाई कंपनी को, क्योंकि वो कंपनी अब तक लिस्टेड पे नहीं थी ना, तो स्टॉक मार्केट पे लिस्टिंग नहीं थी, तो अपन कैसे जान सके उसके पास्ट रिकॉर्ड्स को। तो आपको रिसर्च करना है, पूछना है दस जन को, एक्सपर्ट एडवाइजर को पूछना है कि मैं डालूँ कि नहीं यहाँ पे डालूँ। तो यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है, यहाँ पर रिस्क कम है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी अपने शेयर होते हैं। तो फर्दर का पब्लिक कंपनी आती है अपने पास, फर्दर लिस्टेड कंपनी आती है कि भाई हम लोग को वापस से पैसा चाहिए तो आप दोगे क्या, तो अपन सौ बार सोचेंगे, और सौ बार सोचने के बाद भी अपने को तो नॉलेज तो होता ही है कि हाँ भाई कंपनी लास्ट तीन महीने में, तीन साल में इतना परफॉर्मेंस तो किया ही at least, even though bad situation में भी, तो कहाँ ना कहाँ जजमेंट वहां पे बैठ जाता है, बट आईपीओ में कभी भी बैठता नहीं है जजमेंट। तो यहाँ पे हाई रिस्क है, यहाँ पे लेस रिस्क है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है डिफरेंस बिटवीन जो है अपना फिक्स प्राइस इश्यू मेथड और बुक बिल्डिंग मेथड। देखो अभी ये क्या है सर, ये कुछ नहीं है, ये एक मेथड है इश्यू करने के लिए शेयर को। जब भी कंपनी आईपीओ लाती है तभी आता है, जनरली ये फॉलो करती है जो है sorry book building method follow करती है, और कंपनी ऑलरेडी लिस्टेड होती है वो जनरली क्या यूज करती है, कौन सी मेथड यूज करती है, फिक्स प्राइस मेथड इश्यू करती है। तो ये मेथड है शेयर इश्यू करने के लिए, एग्जाम के लिए no doubt once again important difference between है ही। चलो देखते हैं once again meaning. Under this method the issue price share is mention in the prospectus. Sir what you mean by prospectus, अभी मैं इधर डिटेल में नहीं पढ़ा होगा। Prospectus is nothing but invitation card. Company अपने पास इनविटेशन कार्ड लेके आएगी और बोलेगी हम लोग को पैसे की जरूरत है, आप डालोगे क्या मेरी कंपनी के अंदर, तो is nothing but invitation card, ठीक है। And investor have to buy the share at a price only, मतलब इन्वेस्टर प्रोस्पेक्टस के अंदर जो प्राइस लिखा रहेगा वो प्राइस पे क्या करना है, आपको बाय करना है शेयर, नथिंग बट फिक्स, वो जितना लिखा रहेगा उतना पे ही तुमको क्या करना है, बाय करना है। But under book building method the issue price is written by the bidding process. Sir what you mean by bidding process, bidding process is nothing but वो बीड लगाते हैं ना, नथिंग बट नीलामी, नीलामी होती है, उसमें बीड करते कि भाई 101, 102, 103 is nothing but bidding. Yes, The investor are given the price band and are asked to bid at a price within which the band. This way arrive at a price at which it will sell the share. मतलब एक रेंज दे देते हैं अपन बीडिंग में भी, ऑक्शन में भी क्या होता है, एक अपर लिमिट होती है, एक लोअर लिमिट होती है। यहाँ पे भी एक अपर बैंड होता है, एक लोअर बैंड होता है। तो आपको लोअर बैंड और अपर बैंड के बीच में क्या करना है, बीड करना है, और जो भी हाईएस्ट बीड होगी उस पर क्या होगा, शेयर्स क्या होगा, शेयर की भाव की जो भी शेयर की वैल्यू जो भी होगी वो क्या होगी, फिक्स्ड होगी, ठीक है। नेक्स्ट है price of the share.
The exact price of the share is known as a advance and it is a mention in the prospectus. Prospectus के अंदर जो भी लिखा रहेगा वो क्या होगा, फिक्स होगा। The price share is not known in advance, only the minimum price and maximum price. मैंने तुम लोगों को जस्ट बोला लोअर बैंड और अपर बैंड ही मालूम होता है, कोई फिक्स प्राइस मालूम होता नहीं है। But at which the company is willing to sell the share is known as a known in advance. Third point है prospectus. Company has to issue a prospectus and it contain the detail of the price at which the share are offered and the total number of share are offered by the company. मतलब prospectus के अंदर, invitation card के अंदर सब चीज लिखी रहेगी कि कैसे वैल्यूएशन आया, ये प्राइस ही क्यों आई, उसका सब डिटेल, सब कैलकुलेशन आपको प्रोस्पेक्टस के अंदर मिल जाएगा। कंपनी इश्यू और रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टर, मतलब यहाँ पे प्रोस्पेक्टर वर्ड यूज नहीं किया है, यहाँ पे रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टर दिया है। रेड हियरिंग का मतलब यहाँ पे कोई प्राइस फिक्स लिखा नहीं रहेगा। यहाँ पे मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे लोअर बैंड और अपर बैंड ही लिखा रहेगा, ठीक है। Company issue और red herring prospectus, it contain only the price band and total size of the issue. Next हो जाएगा determination of demand. Company comes to know the public demand for its share only after the closure of the issue. Company can know the public demand for its share every day. The bid are registered in the book every day till the closure of the issue. Next है payment of application money. Application money and entire money has to be paid by the investor at a time of the submission of the application form. मतलब आप जब भी एप्लीकेशन भरोगे तब भी आपको क्या करना है, फुल अमाउंट का क्या कर देना, पैसा पे आउट कर देना है। Only application money has to be paid at a time of the bidding. Money will be collected only after the issue price has been fixed. मतलब यहाँ पे खाली एप्लीकेशन का मनी ही पे करना है, बाकी का जो रिमेनिंग बैलेंस है वो आपको कभी पे आउट करना है, जब भी एक प्राइस नक्की हो जाएगी उसके बाद ही क्या करना है, पे आउट करना है। बट यहाँ पे आपको पूरा अमाउंट क्या करना है, वन शॉट में पे करना है। When use, it can be use for any issue, that is public issue, right issue और ESOP. It is usually use in public issue, that is IPO and FPO. ये मेथड मैंने तुमको जस्ट बोला, जब इनिशियल पब्लिक लाओगे, ऑफर लाती है कंपनी या तो फर्दर पब्लिक ऑफर लाती है, तभी ये मेथड क्या क्या होता है, फॉलो करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका basic difference between fix price issue method और बुक बिल्डिंग मेथड। नेक्स्ट आता है अपन बोनस शेयर और राइट शेयर। देखते हैं क्या है बोनस शेयर और राइट शेयर। एग्जाम के लिए one second important difference between क्या है देखते हैं। देखो राइट का मतलब ये राइट्स मतलब मेरा हक, मतलब ये हक किसको मिलता है। पहले तो तुम लोगों को बॉटम ऑफ द लाइन समझा देता हूँ। राइट इश्यू और बोनस शेयर दोनों को, दोनों को किसको मिलता है, ये दोनों चीज इक्विटी शेयर होल्डर को ही मिलता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को नहीं मिलता है, जो अपन ने इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर के डिफरेंस बिटवीन में अब भी जस्ट पढ़ा, ठीक है। चलो meaning it is a in the right issue share are offered to the existing equity share, existing equity shareholder, existing equity shareholder. तीन बाय वर्ड रिपीट कर रहा हूं यहाँ पे, प्रेफरेंस शेयर को कोई राइट्स होता नहीं है। That is company offer the shareholder The first option to buy the share of the company. Bonus share क्या होता है? Bonus share are issue to the existing equity share holder. वापस से यहाँ पे तीन बार रिपीट कर रहा हूँ word, existing equity share holder, existing equity share holder, existing equity share holder, free of cost. Of course नाम ही लिखा है बोनस, मतलब बोनस में आपको कोई कंसिडरेशन देना नहीं, आपको फ्री में देंगे। सेकंड है payment. Subscriber have to pay for the right share, company only give them a right to buy this share. मतलब कंपनी आपको ऑफर करेगी क्योंकि आप अपने फैमिली मेंबर हो, कंपनी क्या बोलेगी, आ, आप क्या हो, हमारे फैमिली मेंबर हो, तो हम लोग पहले आपको ऑफर कर रहे हैं, अगर आपको चाहिए तो ले लो शेयर, अदरवाइज हम लोग पब्लिक के तो पैसा मांगने वाले ही है और हम लोग आपको डिस्काउंट भी देंगे। इसलिए ही क्या करते हैं राइट इश्यू में हमेशा एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर क्या करते हैं, बाय कर लेते हैं शेयर। ठीक है, bonus share are issue free of cost to the share holder. Third point है पार्टली और fully paid up share. Share holder have to pay for this share as a application money, allotment and call money etcetera till the full money on each on share is paid up. Bonus share are fully paid up share, so no money has to be paid by the shareholder to the company. मतलब राइट इश्यू में जितने का भी शेयर कंपनी ने इश्यू किया रहेगा, फॉर एग्जांपल दस रुपये का शेयर इश्यू किया है तो आपको दस रुपया पे आउट करना है। फॉर एग्जांपल कंपनी ने दस, दस रुपये का चार पार्ट में डिवाइड किया है, ढाई रुपया, ढाई रुपया, ढाई रुपया, ढाई रुपया। तो जब भी कंपनी कॉल करेगी तभी आपको क्या कर देना है, ढाई रुपया, ढाई रुपया, ढाई रुपया करके दस रुपये का अमाउंट क्या करना है, पे आउट करना है। बट बोनस शेयर तो ऐसे भी मैंने तुम लोगों को बोला कोई कंसिडरेशन अमाउंट होता नहीं है, तो यहाँ पे शेयर होल्डर को कुछ पे करने की जरूरत नहीं होती है। नेक्स्ट है minimum subscription. Company has to obtain a minimum subscription. If the company fails to receive the minimum subscription, it has to be refund the entire application money received. मतलब मिनिमम सब्सक्रिप्शन जो नाइंटी, नाइंटी परसेंट था उसको क्या करना है, फुलफिल करना है आपको। बट यहाँ पे कोई ऐसा लॉजिक नहीं है, there is no minimum subscription to be collected as a bonus share are issue free of cost by the company. Next है राइट टू रिनाउंस। तो share holder can renounce the share. For example मैं कंपनी का, रिलायंस कंपनी के अंदर मैं क्या था, शेयर होल्डर था। रिलायंस कंपनी ने मुझे क्या किया, राइट इश्यू दिया, पर मैं बोल रहा हूँ रिलायंस कंपनी मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, मेरे भाई को दे दो वो शेयर। तो मैंने क्या किया, मेरे राइट्स को रिनाउंस कर दिया, ठीक है। बट यहाँ पे आप रिनाउंस नहीं कर सकते, मतलब बोनस शेयर में आप रिनाउंस करने की कोई प्रथा नहीं है। Share holder can not renounce his bonus share, ध्यान में रखना है वन मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव। और लास्ट है purpose of issue. Right issue is done by the company when it wants to raise a fresh fund but want to give a chance to their existing member to increasing their shareholding. मतलब जब भी कंपनी को पैसे की जरूरत होगी तभी कंपनी पैसा उठा सकती है, कोई इश्यू नहीं है। बट पहला मौका किसको देना है, existing equity share holder, existing equity share holder, existing equity share holder. When a company has accumulated huge profit, huge profit or reserve, a company wants to reward its existing equity shareholder, company to issue bonus share. मतलब कंपनी का बहुत ज़्यादा पैसा पड़ा है तो कंपनी बोलेगी कि भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, आपको बोनस शेयर दे रहे है। ठीक है, तो these are the nothing but basic difference between equity shares and preference share. चलो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन अपना transfer of shares and transmission of shares. देखो जब भी मैंने तुम लोग को चैप्टर्स पढ़ाया था तब भी मैंने बोल दिया था ये वाला डिफरेंस बिटवीन आपको लास्ट पाँच साल का पेपर निकाल के देखोगे ना तो उसमें तीन से चार बार वाला आया हुआ डिफरेंस बिटवीन है। मतलब ये सर क्या है, फाइव स्टार डिफरेंस बिटवीन है। मतलब इसको तो आपको स्किप करना ही नहीं है डिफरेंस बिटवीन को। और डिफरेंस बिटवीन इतना लम, इतना बड़ा भी नहीं है और सिंपल सा लॉजिक है उसके लिए। देखो ट्रांसफर ऑफ शेयर क्या है, transfer of share is nothing but दो जिंदा इंसान, लिविंग पर्सन वॉलेंट्री क्या कर रहे हैं, शेयर ट्रांसफर कर रहे हैं from one person to another person. मतलब जो शेयर ट्रांसफर कर रहा है उसको बोलेंगे ट्रांसफरर और जो बाय कर रहा है शेयर उसको बोलेंगे ट्रांसफरी। तो sir what you mean by transmission of share? देखो ट्रांसमिशन ऑफ शेयर क्या है, ट्रांसमिशन ऑफ शेयर के अंदर सामने वाली पार्टी, मतलब एक पार्टी, यहाँ पे एक पार्टी की डेथ हो गई रहेगी, या तो पागल हो गया रहेगा, इंसेन हो गया रहेगा, या तो वो इंसॉल्वेंट हो गया रहेगा, और उसके शेयर जबरदस्ती कानून के लिए, कानून के तरीके से उसके एक शेयर कंपलसरी क्या करने पड़ेंगे, ट्रांसफर करने पड़ेंगे। वो प्रोसीजर को क्या बोलूंगा, ट्रांसमिशन ऑफ शेयर। मतलब बॉटम ऑफ द लाइन में बोलना ये चाहता था कि ट्रांसफर ऑफ शेयर में दो लिविंग पर्सन, जिंदा इंसान क्या कर रहे हैं, अपनी मर्जी से वॉलेंटरी क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं। बट यहाँ पे वॉलेंटरी वाला कंसेप्ट नहीं है, यहाँ पे कंपल्शन वाला कंसेप्ट है। तो यहाँ पे शेयर क्या हो गया, कंपलसरी ट्रांसफर। तो ये बेसिक था ट्रांसफर ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ शेयर के अंदर। ठीक है, चलो देखते हैं Meaning उसका। Meaning transfer of share means the voluntary, voluntary, voluntary or deliberately giving the away one share to another person by entering into the contract with the buyer. It means a ownership of the member to his legal representative due to operation of the law that take place on the death, insolvency or insanity of the member. Second बोलता है when done, कभी होता है। It is done when the member wants to sell his share और give his share as a gift. मतलब कोई पर्सन, दोनों पर्सन चाहे तभी ये वाली क्या होती है, ट्रांसफर ऑफ शेयर की इंपैक्ट होती है। It is done when the members die और बिकम अ इंसॉल्वेंट और इंसॉल्वेंट। ये केस कभी होता है जब भी या तो मेंबर, मेंबर मतलब शेयर होल्डर मर गया है, या तो पागल हो गया है, या तो वो इंसॉल्वेंट हो गया है। थर्ड पॉइंट क्या बोलता है, nature of action. It is a voluntary action. मैंने तुमको जस्ट बोला ये क्या है, वॉलेंटरी एक्शन है। वॉलेंटरी क्या है, ट्रांसफर है। बट ये क्या है, इनवॉलेंटरी का मतलब क्या होता है, कंपलसरी क्या है, एक्शन है। फोर्थ पॉइंट बोलते हैं parties involve. The transfer of share, there are two parties involve, that is a member who is called as a transferor, मतलब जो शेयर ट्रांसफर करना चाहता है वो, और जो बायर होगा उसको बोलेंगे ट्रांसफरी। यहाँ पे there is a only one party, only one party, only one party. Example nominee of the member in case of the death of the member और legal representative in case of the insolvent.
फिफ्थ पॉइंट बोलता है instrument of transfer. Of course दोनों जिंदा पर्सन है, दोनों एग्रीमेंट साइन करेंगे तो यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट आएगा, वो इंस्ट्रूमेंट को क्या बोलेंगे, transfer certificate. Transfer require the instrument of transfer, it is a contract between the transferor and transferee. यहाँ पे दो पर्सन है ही नहीं, एक ही पर्सन है, तो एक पर्सन कभी भी क्या एग्रीमेंट बनाता नहीं है, तो यहाँ पे कोई इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रांसफर होगा नहीं। सिक्स पॉइंट बोलता है इनिशिएट बाय, मतलब यहाँ पे इनिशिएट कौन लेता है, ट्रांसफरर खुद लेता है। Transferor initiator transfer of process. यहाँ पे इनिशिएट कौन लेता है, अगर डेथ हो गया पर्सन मेंबर की तो वो तो इनिशिएट लेगा नहीं, क्योंकि वो तो जिंदा है ही नहीं दुनिया में, तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव या तो उसके official receiver initiate the process of the transmission. और सेवन पॉइंट क्या बोलता है, कंसिडरेशन। यहाँ पे अगर शेयर बेच रहा है तो देखो समथिंग मिलेगा रिटर्न के अंदर, तो उसको बोलेंगे क्या बोलेंगे, consideration. Transfer of share is done often by the member to receive some consideration, मतलब money the buyer has to pay for the share except given in the gift. अगर गिफ्ट में दे रहे हो तो कोई कंसिडरेशन की उम्मीद रखना मत, बट यहाँ पे कोई कंसिडरेशन होगा ही नहीं क्योंकि मेंबर तो मर गया है। No consideration is involve here, the legal heir and official receiver need not to pay any any for share. Liability, the liability of the transferor and after the share are transfer. एक बार शेयर ट्रांसफर कर जाने के बाद ट्रांसफरर की मतलब सेलर की लायबिलिटी ओवर हो जाती है, सब लायबिलिटी किसकी हो जाएगी, बायर की हो जाएगी। बट ये वाले केस के अंदर अगर मेंबर तो है नहीं तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे वो लायबिलिटी को। Original liability of the member continue in case of the transmission of share. और लास्ट है स्टैम्प ड्यूटी। यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी पे करनी होगी क्योंकि यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रांसफर था। तो यहाँ पे क्या लिखा है, stamp duty as per the market value of the share has to be paid. यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी पे करने का रीजन मैंने तुमको लॉजिक बता दिया है, क्योंकि यहाँ पे एग्रीमेंट बनता है तो यहाँ पे शेयर सर्टिफिकेट और जो भी एग्रीमेंट बनेगा उस पर स्टैम्प ड्यूटी पे करना पड़ेगा। यहाँ तो कोई एग्रीमेंट बनता नहीं है तो no stamp duty is to be paid. तो ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन हो गया था आपका कौन सा, चौथा transfer of share and transmission of share. Next difference between है अपना dematerialisation and rematerialisation. Sir what you mean by dematerialisation and rematerialisation? Basic difference समझा देता हूं तुम लोग को कि अगर कोई बंदा है मिस्टर एक्स, अगर मिस्टर एक्स को अपने फिजिकल शेयर है, अगर वो फिजिकल कन्वर्ट करना चाहता है डीमैट के फॉर्म में, डीमटेरियलाइजेशन के फॉर्म में, तो उसको आप वो प्रोसेस को क्या बोलूंगा, डीमटेरियलाइजेशन बोलूंगा। But for example mister X के पास ऑलरेडी डीमैट के अंदर शेयर है तो उसको फिजिकल में अंदर कन्वर्ट करना है, तो वो प्रोसेस को मैं क्या बोलूंगा, रीमटेरियलाइजेशन। तो I hope तुम लोग को बेसिक मतलब समझ में आ गया रहेगा। देखते हैं क्या डिफरेंस बिटवीन है इसके अंदर। Meaning, The process of converting physical certificate of security into the electronic form, उसको क्या बोलेंगे, डीमटेरियलाइजेशन। मतलब जो फिजिकल होल्ड कर रहा था इलेक्ट्रॉनिक में, मतलब डीमेट में करना है कन्वर्ट, वो प्रोसेस को क्या बोलोगे, डीमटेरियलाइजेशन। उसका उल्टा, it is the process of conversion of the electronic form of security into the physical form. Second point बोलता है conversion. Here the paper form of security is converted into the digitally या तो इलेक्ट्रॉनिक हेल्ड सिक्योरिटी। यहाँ पे electronic record are converted into the physical of form of security. Third बोलता है use of form, it is use DRF, उसको बोलते हैं डीमटेरियलाइजेशन रिक्वेस्ट फॉर्म यूज होता है from the investor to the DP. DP का मतलब होता है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट। इधर कौन सा फॉर्म यूज होता है, रीमटेरियलाइजेशन रिक्वेस्ट फॉर्म। ये फॉर्म भर के देना है किसको, अपने डीपी को। नेक्स्ट है fourth sequence, this is the initial process, it is the primary and principal functions of the deposit. मतलब पहले सब शेयर फिजिकल में देते हैं, उसके बाद कन्वर्ट होता है किसके अंदर, डीमेट के अंदर। तो इसलिए इसको कौन सा स्टेप बोला है, प्राइमरी बोला है, प्रिंसिपल फंक्शंस बोला है। It is a reverse process, it is a secondary और supporting functions of the depository. Already dematted security are remated. Next point है fifth point, identification of the security. Demat security have no distinction number, they are a fungibility. जहाँ पे डीमेट में शेयर आ जाता है तो यहाँ पे जो फोलियो नंबर होते हैं वो वहाँ पे हट जाता है, एक फंजिबिलिटी, एक नंबर आईडी क्रिएट देते थे। यहाँ पे remat security will have a certificate and distinct number are issue by the company. मतलब तेरे पास फिजिकल सिक्योरिटी है तो तेरे को सब फोलियो नंबर, डिस्टिंक्शन नंबर सब यहाँ पे मिल जाएगा। और नेक्स्ट है security maintenance authority, depository is a custodian of the security and record. यहाँ पे अगर तेरे शेयर डीमेट के अंदर है तो तेरे बिहाफ में, मतलब क्लाइंट के बिहाफ में पूरा मेंटेनेंस कौन देखता है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट देखते हैं। बट यहाँ पे the issue company है is a record keeping authority, तो security are maintain by the investor. और लास्ट पॉइंट हो जाएगा इसके अंदर difficulty of process. Demat is a easy process, also is not time consuming, but उल्टा रिवर्स सिचुएशन करना है, मतलब रिवर्ट, तो reverse is a time consuming but also complex process. तो ये अपना कौन सा डिफरेंस बिटवीन हो जाएगा, डीमटेरियलाइजेशन एंड रिमटेरियलाइजेशन, जो एग्जाम में आता है बहुत टाइम। चलो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन पढ़ेंगे, फाइव स्टार वापस से कर लेना बच्चे लोग, जो है अपना इंटरिम डिविडेंड और है फिक्स डिविडेंड। मैंने तुम लोग को बोला है कि देखो दो अब तक का मैंने फेवरेबल बोला था, फर्स्ट बोला था transfer of share five star था, और अभी मैं बोल रहा हूँ interim dividend and final dividend. मतलब ये वाले सब डिफरेंस बिटवीन इन लास्ट पांच साल का पेपर आप उठा के देखना, चार बार तो आपको ये सब डिफरेंस बिटवीन दिखेंगे, तो इसको तो स्किप करना ही नहीं है। और इवन दो मैंने स्पेशल लेक्चर्स बनाने का मेरा मेन पर्पस यही था कि आपका फिफ्टीन मार्क में कैसे सिक्योर करूँ, वो मेरे लिए वो मेन ऑब्जेक्ट था। ठीक है, चलो देखते हैं interim dividend and final dividend. Meaning समझ लेते हैं क्या होता है interim dividend and final dividend का।
What do you mean by sir interim dividend? Interim dividend is nothing but that dividend which is declared by the company between two annual general meeting. वापस से रिपीट कर रहा हूँ line. Interim dividend is that dividend which is declared by the company between two annual general meeting. It's called interim dividend. मतलब अभी हिंदी में एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि मतलब वो डिविडेंड जो कंपनी ने दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में डिक्लेयर किया है, वो डिविडेंड को मैं क्या अनुसार डिविडेंड बोलूंगा, इंटरिम डिविडेंड बोलूंगा। तो sir what you mean by final dividend? Final dividend is that dividend which is declare at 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 annual general meeting, it's called final uh, final dividend. मतलब एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर जो डिक्लेयर हुआ रहेगा डिविडेंड, वो डिविडेंड को कौन सा डिविडेंड बोलूंगा, फाइनल डिविडेंड। तो आई होप तुम लोग को Meaning तो क्लियर है कि क्या होता है। चलो देखते हैं डिफरेंस बिटवीन क्या लिखा है यहाँ पे। Meaning, it is a declare and paid between two annual general meeting, जो तुम लोग को मैंने अभी बोला। It is a declare and paid after the closure of the financial year. Second, who declare, कौन डिक्लेयर करता है? It is a declare and decide and declare by the board of director. Exam के लिए वन मार्क के लिए objectives in the board meeting, क्योंकि बच्चे लोग कुछ भी सिलेक्ट करके आते हैं, चेयरमैन हो गया, शेयर होल्डर हो गया, नहीं भाई, इंटरिम डिविडेंड कौन डिक्लेयर करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करता है, डिक्लेयर करता है। यहाँ पे final dividend, it is a decided and recommended by the board of director, but it is a declare by the share holder in the AGM. आपको दोनों पॉइंट्स ध्यान से रट्टा मारना है। देखो इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर कौन करता है, सब राइट्स किसके पास है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास, जो अभी आपने इधर देखा। बट फाइनल डिविडेंड में क्या होता है, रिकमेंडेड कौन करता है, board of director, but final declare कौन करता है उसको, शेयर होल्डर। मतलब सपोज कि for example board of director ने बोला कि नहीं हम लोग आठ टका क्या देंगे, डिविडेंड देंगे, तो शेयर होल्डर सात टका बोल सकता है, छह टका बोल सकता है, आठ टका बोल सकता है, बट बारह टका बोल सकता नहीं है। मतलब रिकमेंडेड कौन करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, कि हाँ भाई इतना डिसाइड कर रहे हैं हम लोग, तो उससे कम लोअर डिजिट तुम लोग डिसाइड कर सकते हो, डिक्लेयर कर सकते हो, बट अपर डिजिट डिक्लेयर कर सकते नहीं हो। मतलब यहाँ पे दो राइट्स है, फाइनल डिविडेंड के अंदर भी दो ऑब्जेक्टिव्स बन सकते हैं, डिसाइड और रिकमेंडेड कौन करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, बट डिक्लेयर कौन करता है, share holder in the annual general meeting. Third point बोलते हैं authorisation. It can be declare only if the article of association permit the its declaration. मतलब आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन ने बोला रहेगा तो ही तू इंटरिम डिविडेंड दे, दे सकता है, अदरवाइज दे सकता नहीं है। बट यहाँ पे कोई ऐसी प्रोसीजर नहीं है। It is a declare does not need to authorisation by the article of association. Fourth point बोलता है कभी डिक्लेयर करते हैं, when declare. It is a declare between two annual general meeting of the company. I hope तुम लोग को पॉइंट क्लियर है। सामने लिखा है it is a declare At a annual general meeting. ये तो मैंने तुम लोग को Meaning में बता दिया था। नेक्स्ट है rate of dividend. Rate of interim dividend is lower than the final dividend, but rate of final dividend is always higher than the interim dividend. मतलब इंटरिम डिविडेंड का इंटरेस्ट आठ टका होगा, सात टका हो सकता है, पर फाइनल डिविडेंड का आठ और सात से ज़्यादा ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है सोर्स, कहाँ से लाएँगे पैसा डिविडेंड डिक्लेयर करने के लिए। It is a declare out of the profit of the current accounting year. Focus करना वापस बच्चे लोग, मतलब जिस ईयर में प्रॉफिट होगा उसमें से ही आप खाली इंटरिम डिविडेंड दे सकते हो और कोई रिजर्व भी यूज कर सकते नहीं हो यहाँ पे। बट यहाँ पे क्या लिखा है, it is a declare from the different sources like current year का प्रॉफिट, ए साल का भी प्रॉफिट यूज कर सकते हो, आपके पास अगर रिजर्व प्लस प्लस के अंदर पैसा पड़ा है वहां से भी यूज कर सकते हो, कैपिटल प्रॉफिट में से भी यूज कर सकते हो। देखो कैपिटल प्रॉफिट से याद आया, अपने सभी चैप्टर्स पढ़ रहे थे तभी मैंने तुम लोग को बोला था कि पांच मार्क के लिए ट्रू फॉल्स विद रीजन आ सकता है। Can a company issue, can a company declare a dividend out of the capital profit? Yes, capital profit में से डिक्लेयर कर सकते हैं, बट कैपिटल में से डिविडेंड डिक्लेयर कर सकते नहीं है। बोथ आर डिफरेंट टर्म. देखो कैपिटल प्रॉफिट क्या होता है कि सपोज कि फॉर एग्जांपल मैंने दस लाख की मशीनरी ली थी, अगर सपोज कि मैंने बेचने गया और बारह लाख हुआ, देखो machinery is your capital assets, अगर वो बेचने जा रहे हो तो दो लाख का आपका प्रॉफिट हो रहा है तो उसमें से आप डिविडेंड डिक्लेयर करोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आपने इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर के फॉर्म में पैसा उठाया है तो आप उसमें से डिविडेंड डिक्लेयर कर सकते नहीं हो। तो बॉटम ऑफ द लाइन क्या था कि company can declare a final dividend out of the capital profit, yes, but capital में से डिक्लेयर कर सकते नहीं हो। ठीक है, तो इधर से मेरे को याद आया तो मैंने तुमको समझा दिया। ठीक है, money provided by the government for the dividend, तो ये सब सोर्स है किसके लिए, फाइनल डिविडेंड के लिए। और लास्ट पॉइंट है accounting aspect, it is a declare before the preparation of the final account of the company. But ये डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड आप तभी डिक्लेयर कर सकते हो जब भी फाइनल अकाउंट क्या हो गया है, रेडी हो गया। तो इधर क्या लिखा है, it is a declare only after the account of the year are prepared and finalization. तो ये क्या हो जाएगा आपका basic difference between interim dividend and final dividend, जो एग्जाम के लिए फाइव स्टार क्वेश्चन है। ये चैप्टर्स के अंदर और एक डिफरेंस बिटवीन था जो है डिविडेंड और इंटरेस्ट का, ये भी अपन देख लेते हैं। बहुत बच्चे ऐसा क्या है डिफरेंस बिटवीन है, नथिंग बट इनडायरेक्टली किसका बोलना चाह रहा है मालूम है, डिफरेंस बिटवीन आपको नथिंग बट शेयर और डिबेंचर का डिफरेंस बोल रहा है, क्योंकि शेयर पे क्या मिलता है, डिविडेंड मिलता है, और डिबेंचर पे आपको क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। ठीक है, देख लेते हैं ये वाले के अंदर भी क्या लिखा है, चलो Meaning देखते हैं। Dividend is a return payable to the shareholder of the company for their investment is a share capital.
Is the return payable to the creditor of the company, that is debenture holder, depositor holder, for the loan given by them to the company. Second है गिवन टू हुम, किसको देते डिविडेंड? शेयर होल्डर को ही देंगे, मतलब मेंबर को ही देते हैं। It is a pay to the member that is a owner of the company. But ये किसको देते हैं? क्रेडिटर को देते हैं interest. It is a pay to the creditor of the company. Third है ऑब्लिगेशन। देखो dividend is not obligation but interest is the obligation. तो अभी ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है? ऑब्लिगेशन का मतलब होता है लायबिलिटीज, मतलब डिविडेंड लायबिलिटीज नहीं है, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो ही देना है, बट इंटरेस्ट प्रॉफिट हो या ना हो, तेल लगाना चाहिए कंपनी, कंपनी को लॉस हो तो भी उनको इंटरेस्ट तो देना ही है एवरी मंथ। तो वो क्या हो जाएगा? ऑब्लिगेशन हो जाएगी, वो लायबिलिटीज हो जाएगी। तो वही लिखा रहेगा यहाँ पे, it is to be paid only when the company has made a profit, therefore no obligation, no obligation, no obligation, compulsion to pay the dividend. But यहाँ पे क्या लिखा है? It is not a link to the profit of the company, मतलब कंपनी के प्रॉफिट से कोई लेना देना नहीं है। Payment of interest is an obligation and it is to be paid by the company compulsory, मतलब कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, कंपनी को एवरी मंथ क्या देना है? इंटरेस्ट देते रहना है। कभी पे करना है? It is a payable when the company earn a sufficient profit in a year after fulfilling the obligation, मतलब जिस ईयर प्रॉफिट हुआ रहेगा उस दिन सब लॉस माइनस करके जो भी प्रॉफिट बचा है वो प्रॉफिट में से डिविडेंड डिक्लेयर कर सकती है। It is a payable every year irrespective of the profit of the company, जो मैं तुम लोगों को बोलते आ रहा हूँ। Rate, it is a paid at a fluctuating rate. Equity share holder को डिविडेंड फ्लक्चुएटिंग रेट पे मिलता है, बट प्रेफरेंस शेयर को क्या मिलता है? फिक्स रेट पे मिलता है। बट यहाँ पे इंटरेस्ट रेट फिक्स होता है और पहले से ही डिसाइड होता है कि भाई मैं तेरे को दस टका पे क्या दूंगा, इंटरेस्ट पे क्या दूंगा, तेरे को लोन दूंगा। तो यहाँ पे क्या होगा, rate of interest is fix and pre determined at a time of the issue of the security. अभी resolution, payment of final dividend required a board resolution and ordinary resolution at a AGM, while interim dividend can be paid by passing of the board resolution. One mark के लिए वापस से ऑब्जेक्टिव्स आ सकता है कि इंटरिम के डिविडेंड के लिए अभी अपन ने ऊपर एक डिफरेंस बिटवीन पढ़ा, उसके लिए मैंने तुम लोग को बोला कि बोर्ड जो भी रिकमेंडेड करेगा वो फाइनल होगा और वही डिक्लेयर करेगा। बट जो फाइनल डिविडेंड होगा ना उसमें बोर्ड रिकमेंडेड करेगा बट उसको फाइनल कौन करेगा, मेंबर, वो भी passing of the ordinary resolution. तो वन मार्क के लिए वापस से वन मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव आ सकता है। Payment of interest does not require passing of resolution by any meeting. और लास्ट पॉइंट क्या लिखा है, accounting treatment and expect, dividend is an appropriation of the profit, interest is a charge on the profit. तो these are the basic difference between nothing but आपका क्या हो जाएगा, डिविडेंड और इंटरेस्ट का हो जाएगा। चलो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन है अपना money market and capital market. देखो ये दोनों फाइनेंशियल मार्केट के ही क्या है, कंपोनेंट है, पार्ट्स है। मनी मार्केट देखो अपन शॉर्ट में समझते क्या है मनी मार्केट। अगर तेरे को शॉर्ट टर्म पैसे की क्या करनी है, बोरोइंग और लेंडिंग करनी है, तो तू कहाँ पे जाएगा, मनी मार्केट के लिए। मतलब शॉर्ट टर्म मतलब सर कितना, अप टू 1 ईयर। बट अगर तेरे को लॉन्ग टर्म के लिए कैपिटल की बोरोइंग और लेंडिंग करवानी है तो तू किधर जाएगा, कैपिटल मार्केट के अंदर जाएगा। चलो देखते हैं what you mean by money market and capital market. It is a component of the financial market, मतलब फाइनेंशियल मार्केट का ही पार्ट है, where the short term borrowing take place. It is a component of financial market, ये भी फाइनेंशियल मार्केट का ही पार्ट है, where the long term borrowing take place. Second point क्या बोलते हैं, time period. In money market the instrument traded have a maturity period of 1 year और less than 1 year. In capital market instrument traded have a maturity period of more than 1 year. Third है कौन से कौन से इंस्ट्रूमेंट की डील होती है मनी मार्केट के अंदर। Certificate of depository, repurchase agreement, commercial papers, treasury bill etcetera are the instrument traded in the money market. Stock, यहाँ पे देखते हैं कैपिटल मार्केट के अंदर कौन सा कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है। Stocks, shares, debentures, bond, security of the government are traded, are the instrument of the capital market. Fourth है पर्पस ऑफ बोरोइंग। क्यों अपन बोरोइंग करते हैं मनी मार्केट के अंदर से और कैपिटल मार्केट में। Fund are borrowed to meet the working capital requirement और फॉर अ स्मॉल इन्वेस्टमेंट। अगर छोटा सा इन्वेस्टमेंट चाहिए कंपनी को और या तो वर्किंग कैपिटल चाहिए तो वो किधर जाएगा, मनी मार्केट के अंदर जाएगा। बट अगर उसको लॉन्ग टर्म के लिए फंड रिक्वायर्ड है तो कहाँ पे जाएगा, मनी कैपिटल मार्केट के अंदर क्या करेगा, डाइवर्सिफाई करेगा अपना बिजनेस के लिए। फिफ्थ है institution participate in the money market are a central bank. कौन कौन पार्टिसिपेट लेती है, कमर्शियल बैंक भी है, एक्सेप्टेंस हाउस है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है और बिल ब्रोकर है। यहाँ पे कौन कौन है देखते हैं, stock exchange, commercial bank, non commercial bank, non banking financial institution, intermediaries etcetera are the participate in the capital market. Risk क्या है, अगर स्मॉल है ऑफकोर्स छोटा सा टर्म है तो रिस्क भी क्या होगा, कम होगा। In money market risk factor is very less because the maturity period of the instrument is less than 1 year. Of course यहाँ पे रिस्क क्या होगा, हाई होगा। In capital market the risk is more as compared to in money market. The reason behind is that instrument have a long term maturity. अगर रिस्क कम है तो रिटर्न भी क्या होगा, कम होगा। रिटर्न ऑन द रिटर्न मतलब कुछ मिलेगा, डिविडेंड या तो interest. Return on the investment in the money market is less as there are a highly liquid assets and safe. Return on investment in the capital market is comparatively high as they are more risky. Next है और लास्ट पॉइंट है role in economy. This market increasing in liquidity of the fund in the economy. This market helps to mobilization of saving into the economy. तो these are the basic difference between क्या हो जाएगा, मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट का। नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन होगा जो भी जो है important difference between, again 5 star question, जो है प्राइमरी मार्केट और secondary market. So what you mean by primary market?
देखो प्राइमरी मार्केट वो मार्केट है जहां पे कंपनी डायरेक्ट शेयर बेचेगा किसको, इन्वेस्टर को। वो वो मार्केट को कौन सा मार्केट बोलूंगा, प्राइमरी। मेरा फोकस यहाँ पे था दो पार्टीज कौन होगी, कंपनी डायरेक्टली मतलब कंपनी फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी होगी इन्वेस्टर। बट सेकेंडरी मार्केट के अंदर दोनों पार्टी, दोनों पार्टी इंडिविजुअल कौन हो गए, मेंबर हो गए और शेयर होल्डर भी हो सकते हैं। मतलब यहाँ पे दोनों क्या हो गए, पर्सन बायर और सेलर कौन हो गए, इंडिविजुअल हो गए, कंपनी इन्वॉल्व होगा नहीं। देखते हैं यहाँ पे the issuer of the new share, new share, new share by a company is done in the primary market. मतलब आईपीओ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, मतलब आईपीओ के अंदर कंपनी डायरेक्टली शेयर किससे लेता है, डायरेक्टली पैसा किससे लेता है, इन्वेस्टर से लेता है, इसलिए इसको बोला है प्राइमरी मार्केट। मतलब यहाँ पे दो पार्टी कौन हो गई, कंपनी और individual. The security issue are early already earlier या तो अर्लियर भी are traded in the secondary market. मतलब जो सिक्योरिटी ऑलरेडी स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टेड है उसकी बाइंग एंड ट्रेडिंग हो रही है, उसको कौन सा मार्केट बोलेंगे, सेकेंडरी मार्केट। मतलब secondary market is also called as the stock market और स्टॉक मार्केट एक्सचेंज भी बोल सकते हो आप। सेकेंड है mode of investment, direct investment in the security, security are acquired directly from the company. मतलब इंडिविजुअल कहां से डायरेक्ट बाय बाय कर सकता है, कंपनी से बाय कर सकता है। But indirect investment as the security are acquired from the another stake holder, मतलब यहाँ पे कंपनी डायरेक्टली इन्वॉल्व होती नहीं है। थर्ड होगा parties in action, the parties dealing in this market are the company, company, company and second party होगी इन्वेस्टर। बट यहाँ पे parties dealing in this market are only the investor, ठीक है। नेक्स्ट है intermediary, the underwriter are the intermediary. मतलब दो पार्टी के बीच में अंडरराइटर कौन होगा, इंटरमीडिएट होगा, लाइक एजेंट का रोल प्ले करेगा। The security broker are the intermediary. और लास्ट पॉइंट हो जाएगा वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी, the price of the security in the primary market is a fix as per it's decided by the company. तो प्राइस ऑफ यहाँ पे स्टॉक मार्केट के ऊपर प्राइस कैसे डिसाइड होती है, डिमांड एंड सप्लाई पे होती है। तो price of the security is fluctuating depending on the demand and supply of the condition in the market. तो these are the basic difference क्या हो जाएगा अपना प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट, और बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन था। और लास्ट डिफरेंस बिटवीन अपना जोबर और ब्रोकर। देखो जब भी लेक्चर समझा रहा था तभी मैं तुम लोग को ट्वेल्व चैप्टर्स में समझाया था कि what you mean by basic difference भी है, वापस से देखने जाओ तो इसमें भी मतलब जोबर को ही उन लोग ने सर थोड़ा डिटेल में पढ़ाया है, उसको बोला है ब्रोकर बोला है। मतलब सर क्या होता है जोबर में, जोबर क्या करता है अपने नाम पे क्या करता है, बाइंग एंड सेलिंग करता है क्लाइंट के बिहाफ में। मतलब सर बोलना क्या चाहते हो, is like a agent, like a agent, agent जैसे रोल प्ले कर रहा है पर वो ब्रोकर नहीं है। समझ में आ रहा है कि मतलब जोबर अपने नाम पे क्या करेगा, डील करेगा शेयर की, बट ब्रोकर क्या करेगा, अपने नाम पे डील नहीं करेगा, अपने नाम पे बाइंग एंड सेलिंग नहीं करेगा, वो क्लाइंट के बिहाफ में क्या करेगा, बाइंग एंड ट्रेडिंग करेगा। तो these are the basic difference. देखते हैं क्या है इसके अंदर, पांच पॉइंट में दिया है। जोबर Meaning पढ़ते हैं पहले, चलो meaning, jobber is one who buy और sell security in his own name, own name, own name, खुद के नाम पे बाइंग एंड ट्रेडिंग करता है। But broker is an agent who deal in buying and selling of security on the behalf of the client. Second है नेचर ऑफ ट्रेडिंग, और jobber carry out the trading activity only with the broker, मतलब जोबर किसके साथ मिलके काम करेगा, ब्रोकर के साथ। और broker carry out the trading activity with the jobber on behalf of his investor, मतलब दोनों एक दूसरे के साथ मिलके क्या करेंगे, काम करेंगे। थर्ड है restriction on dealing, jobber is a prohibited, prohibited का मतलब कर ही नहीं सकता, to directly buy or sell the security in the stock exchange, also he cannot directly deal with the investor। मतलब जोबर को डायरेक्टली प्रोहिबिट किया है कि ना डायरेक्टली क्या करेगा, कंपनी के साथ डील करेगा, ना तो इन्वेस्टर के साथ डील करेगा। But broker act as a link between the jobber and investor, he trades that is buy and sell the security on behalf of his investor. मतलब ब्रोकर के ऊपर भी कौन है, जोबर है। नेक्स्ट है एजेंट, और jobber is a special mercantile agent और broker is a general mercantile agent. देखो दोनों एजेंट ही है, मैं तुम लोगों को पहले बोला, पर ब्रो जोबर में क्या होता है, वो अपने नाम पे क्या करेगा, बाइंग एंड ट्रेडिंग करेगा, बट ब्रोकर अपने नाम पे कभी भी बाइंग एंड ट्रेडिंग नहीं करता है, वो क्लाइंट के बिहाफ में ही क्या करेगा, बाइंग एंड ट्रेडिंग करेगा। और लास्ट पॉइंट है, not only last different, last point का लास्ट डिफरेंस बिटवीन का लास्ट पॉइंट क्या बोलता है, form of consideration, jobber get a consideration in the form of profit, मतलब उसको प्रॉफिट के फॉर्म में क्या देंगे, कमीशन देंगे, बट इनको ब्रोकर को क्या देंगे, ब्रोकरेज देंगे। तो broker get a consideration in the form of the commission और ब्रोकरेज। तो ये क्या हो जाएगा आपका डिफरेंस बिटवीन हो जाएगा जोबर एंड ब्रोकर का। तो यहाँ पे अपना पूरा पूरे चैप्टर्स के अंदर जितने भी डिफरेंस बिटवीन द 12th के SP के अंदर मैं यहाँ पे कवर अप करा दिया है। देखो जो मैंने तुम लोग के पास साथ वादा किया था वो मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। अभी आपका टर्न है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या करना है, रिवाइज करना है। देखो पंद्रह मार्क्स, पंद्रह मार्क्स आप खाली फिफ्टी फिफ्टी मिनट्स के वीडियो को देख के पंद्रह मार्क्स के सिक्योर कर सकते हो, बोर्ड की लेवल की बात करो तो। अभी आपका टर्न है, आपको देखना है, और जिन बच्चों ने SP लिया है उनको भी क्या करना है, शेयर कर देना है लिंक, तो क्या कि वो भी क्या कर लेगा, रिवाइज कर लेगा, फिफ्टी मिनट्स के अंदर आपका पंद्रह मार्क का रिवीजन कर लेगा। ठीक है, तो टिल टाइम प्लीज चैनल के लिए अपडेट रहिए। Thank you so much.